अस्सलाम वालेकुम आज की हमारी रेसिपी है chicken malai boti की। हमें इसके लिए 750 ग्राम्स चिकन ब्रेस्ट चाहिए और हमें, हमने इसको थिनली इस तरीके से बड़े बड़ा स्लाइस कर लिया है। इसकी हमें दो टाइप की मैरिनेशन करनी है। फर्स्ट ड्राई है, जिसमें हमें हाफ़ टी स्पून इलायची पाउडर डालना है, हाफ़ टी स्पून white pepper डालनी है, हाफ़ टी स्पून काली मिर्ची डालनी है, वन टीस्पून मीट tenderizer डालना है। नमक हम थोड़ा कम डालेंगे क्योंकि मीट tenderizer में भी थोड़ा सा नमकीन होता है। हाफ़ टी स्पून नमक डलेगा, वन टेबल स्पून अदरक लहसुन जाएगा। अब इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मसाज करते हुए मिक्स कर लेना है और इसको आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रख देना है। जब तक मैरिनेशन हो रही है, अब हम अपना पूरियों का आटा तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हमें तीन cup मैदा लेना है। उसमें one tablespoon powder milk डलेगा, वन टीस्पून sugar डलेगी, हाफ़ टी स्पून salt डलेगा, फोर टेबल स्पून oil डलेगा और इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे सूखा सूखा ही। इससे बहुत ही ख़स्ता पूरियाँ बनती हैं, बहुत सॉफ्ट पूरियाँ बनती हैं। अब इसमें 500 ml के करीब पानी जाएगा और टोटल इतने ही पानी से ये आटा गूंदे जाएगा। ना नरम हो ना सख्त हो, सॉफ्ट आटा गूंद के तैयार करना है हमें। अब इस पर थोड़ा सा oil लगा के इसको रेस्ट के लिए रख देना है। अब हम सेकंड मैरिनेशन चिकन की तैयार करेंगे। इसके लिए हमने four table spoon mozerella cheese को बहुत ही अच्छी तरीके से मसल मसल के उसको यकजान कर लिया है। इसके बाद एक ब्लेंडर में हाफ़ cup cooking cream डालेंगे, टू टेबल स्पून इसमें दही जाएगा। अब इसमें आप Quarter bunch धनिया और दो हरी मिर्चें तोड़ कर डालें और वन टेबल स्पून oil डालें। इसे ब्लेंड कर लें। इसमें आप चीज़ डाल के इसको भी ब्लेंड करें बहुत अच्छी तरीके से। क्रीमी टेक्सचर में इसको इसको ब्लेंड कर लें बहुत अच्छी तरीके से। अब इस मैरिनेशन को चिकन पे डालें और दो टेबल स्पून इसमें कॉर्नफ्लावर डाल के इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करें और आधे घंटे के लिए इसको इसको मैरिनेशन के लिए रख दें। और आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप ज़्यादा देर के लिए भी इसको रख सकते हैं। इसको आप सीखों में लगाएं दूर दूर करके और इसको साइड में रख दें। मीनवाइल हम अपनी चटनी की तैयारी करते हैं, जिसके लिए हमें एक ब्लेंडर में वन cup इमली का पल्प डालें। मेरे पास नमकीन है, आपके पास अगर सादा है इमली का पल्प तो उसमें वन टीस्पून सपाट आप उसमें नमक डालेंगे। हाफ़ green chillie डलेगी, तीन लहसुन के जवे डलेंगे, पंद्रह से बीस पुदीने के पत्ते डलेंगे, Quarter teaspoon red chilli powder डलेगा, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर भुना हुआ कुटा हुआ डलेगा। अब इसको बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लें और आपकी चटनी तैयार है। अब हम पेड़े बनाएंगे पूरियों के। मेरे पास मशीन है बनाने की, आप मैं आप बेल के भी बना सकते हैं। मैं इसमें इस तरीके से तैयार करती हूँ पूरियाँ। सारे एक साथ बना के रख लेती हूँ, फिर इसको हम फ्राई करते हैं। अब हम इस तरीके से पैन्स में अपने सीखे रखेंगे। ओवन में आप अपने ऊपर की ग्रिल हाईएस्ट टेम्परेचर पे उसको ऑन करें और इसको बेक करने रख दें। वन साइड टेन मिनट के लिए बेक होगा। अब आप निकाल के इसके साइड चेंज करके फिर से टेन टू ट्वेल्व मिनट्स के लिए इसको बेक कर लें। आफ्टर टेन मिनट्स आप इस पर oil की ब्रशिंग कर दें और इसको टू मिनट्स के लिए और ग्रिल के नीचे बेक कर लें। अब हम अपनी पूरियाँ फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए बहुत ही गर्म तेल होना चाहिए। एक तरफ से पक जाए तो सेकंड साइड करें ताकि पूरी इस तरीके से फूलती है। दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फिर अब आप इसको निकाल लें। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। पूरी, प्याज के लच्छे और चटनी के साथ हम malai boti को अपने सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी और टेंडर चिकन बनी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।